दोस्तों, अगर आप भी मथीशा Pathirana को दुनिया का सबसे खतरनाक गेंदबाज मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, मथीशा Pathirana ने पहले अपनी कातिलाना गेंदबाजी से chennai को यादगार जीत दिलाई, खुद मैन ऑफ the match बने, फिर Dhoni को अपना अवार्ड देते हुए इस खिलाड़ी ने कह दिया कुछ ऐसा जीत लिया करोड़ों महेंद्र सिंह Dhoni के फैंस का दिल। तो आखिर कैसे chennai ने दर्ज की इस आईपीएल की ऐतिहासिक जीत, कैसे मथीशा Pathirana के तूफान में उड़ा मुंबई, क्यों अचानक मैन ऑफ the match बनते ही आ गई Pathirana को Dhoni की याद, क्या कुछ Dhoni को लेकर दिया दिल जीत लेने वाला बयान और उन्हें अपना भगवान बता दिया, ये तो हम आपको जरूर दिखाएंगे। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है मथीशा Pathirana और Dhoni में कौन है सबसे खतरनाक खिलाड़ी, नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों, आईपीएल का सबसे जबरदस्त मुकाबला मुंबई इंडियंस और chennai सुपर किंग के बीच वानखेड़े के मैदान पर खेला गया। इस मुकाबले में Hardik Pandya ने टॉस जीतकर पहले मेहमान टीम chennai सुपर किंग को बल्लेबाजी करने के लिए आमंत्रित किया। chennai टीम की शुरुआत बेहद खराब हुई, 60 रनों के स्कोर पर दो बल्लेबाज पवेलियन लौट गए, लेकिन कप्तान Ruturaj Gaikwad ने 40 गेंद में 5 खतरनाक छक्के और 5 चौके लगाए और लेकिन कप्तान Ruturaj Gaikwad ने 40 गेंद में 5 खतरनाक छक्के और 5 चौके की मदद से 69 रन बनाकर पवेलियन लौट गए। वहीं Shivam Dube 38 गेंद पर 2 खतरनाक छक्के और 10 चौके की मदद से 66 रन बनाकर not out रहे। वहीं अंत में महेंद्र सिंह Dhoni ने Hardik Pandya की गेंद पट्टी लगाकर छक्के जड़कर अपनी टीम को 20 ओवर में 206 रनों तक पहुंचा दिया। इस लक्ष्य का पीछा करने उतरी मुंबई इंडियंस की शुरुआत बेहद शानदार हुई। दोनों ओपनरों ने ताकत तोड़ बल्लेबाजी की और 70 रनों की पार्टनरशिप बनाई, लेकिन Ishan Kishan 15 गेंद बनाकर पवेलियन लौट गए। वहीं Tilak Varma भी तूफानी अंदाज में 20 गेंद पर 5 शानदार चौके की मदद से 31 रन बनाए। Hardik Pandya केवल 2 रन बनाकर पवेलियन लौट गए। Tim David ने 5 गेंद पर 2 खतरनाक छक्के की मदद से 13 रन बनाकर पवेलियन लौट गए, लेकिन Rohit Sharma मैदान पर टिके रहे। अंत तक अर्धशतक लगाकर खेल रहे थे, मगर अपनी टीम को जीत नहीं दिला सके। लेकिन chennai की तरफ से मथीशा Pathirana बेहतरीन गेंदबाजी का नजारा दिखाकर मुंबई के बल्लेबाजों की कमर तोड़ रहे थे। उन्होंने पहले तो Ishan Kishan, फिर Suryakumar Yadav, उसके बाद Tilak Varma और Romario Shepherd का विकेट उखाड़कर 4 बल्लेबाजों को पवेलियन का रास्ता दिखा दिया और chennai के मुकाबले बड़ी आसानी से आराम से अपने नाम कर लिया। इस मैच में उनकी घातक गेंदबाजी के लिए मथीशा Pathirana को मैन ऑफ the match का अवार्ड दिया गया। इसके बाद मथीशा Pathirana पूरी तरह से भावुक हो गए और फिर उन्होंने अपना ये अवार्ड महेंद्र सिंह Dhoni को देने का ऐलान कर दिया, जिसके बाद तो ये देखकर हर कोई दंग रह गया और फिर उन्होंने Dhoni को लेकर अनमोल शब्द बयान करते हुए हर किसी का दिल जीत लिया। तो चलिए अब हम आपको मथीशा Pathirana के बयान को सुनाते हैं, क्या कुछ उन्होंने मैन ऑफ the match बनने के बाद Dhoni को लेकर कहा है। मैन ऑफ the match बनने के बाद मथीशा Pathirana Dhoni को लेकर बयान देते हुए नम आंखों से कहा कि मैं टीम की जीत से काफी खुश हूं, उससे ज्यादा खुशी अपने परफॉर्मेंस पर मुझे हो रही है। मेरी सफलता के पीछे सबसे बड़ा हाथ Dhoni सर का है। उन्होंने मेरे जीवन का हर एक संघर्ष देखा है, मैंने सब कुछ उन्हीं से सीखा है, उन्हीं की बदौलत आज मैं यहाँ पर हूँ। ये मेरे हर मुसीबत में खड़े रहते हैं, मैं उनसे अभी भी बहुत कुछ सीखता हूँ। आज मैंने जो प्रदर्शित किया है उन्हीं की बदौलत है, क्योंकि उन्होंने ही मुझे गेंदबाजी करने के लिए गेंद थमाई और मैंने एक के बाद एक कई विकेट लेकर टीम के लिए अहम योगदान दिया। मैं Dhoni सर की तरह ही बनना चाहता हूं, मैं अपने गुरु उन्हें मानता हूं, इसीलिए मैंने अपना अवार्ड Dhoni भाई के नाम करने का ऐलान किया। तो दोस्तों, देखा आपने किस तरह से मथीशा Pathirana ने मैन ऑफ the match बनते ही Dhoni को अपना अवार्ड देकर उनके लिए अनमोल शब्द कहे।
लेकिन दोस्तों, अब आपको क्या लगता है मथीशा Pathirana और महेंद्र सिंह Dhoni में कौन है सबसे खतरनाक खिलाड़ी? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें और ऐसी शानदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।